हमें पता है कि प्रसार के लिए ध्वनि को माध्यम की आवश्यकता होती है। मैं यह स्पीकर शुरू करता हूँ। मैं संगीत सुन सकता हूँ। अभी ध्वनि ऊर्जा के प्रसार अथवा स्थानांतरण के लिए हवा को माध्यम के तौर पर इस्तेमाल किया गया है। साइंस जर्नल ऐप के ज़रिए हम ध्वनि की तीव्रता देख सकते हैं। मैं यदि यह स्पीकर धातु के डिब्बे में रखूँ, तब भी मुझे ध्वनि सुनाई देगी। मैं इस स्पीकर को प्लास्टिक में पैक करके पानी में डुबाकर सुन सकता हूँ। इस कृति से हम ये कह सकते हैं कि ध्वनि स्थायु, द्रव और वायु के माध्यम से आगे बढ़ती है। माध्यम के बिना ध्वनि ऊर्जा आगे बढ़ नहीं सकती। क्या हम शून्य स्थान में ध्वनि सुन सकते हैं? नहीं। शून्य स्थान मतलब वहाँ हवा नहीं है। हम इसे कैसे सिद्ध करें? ये मोटे प्लास्टिक का निर्वात डिब्बा है। उसमें ना हवा जा सकती है, ना बाहर आ सकती है। इस साइकिल की वॉल की सहायता से ढक्कन में छोटी प्लास्टिक की ट्यूब लगाई है। हम डोरी की सहायता से यहाँ हमारा फ़ोन लटकाएँगे। डिब्बे के सारे छिद्र गोंद से बंद किए हैं। हम इस सिरिंज का उपयोग डिब्बे से हवा बाहर निकालने के लिए करेंगे। सारी हवा डिब्बा पूर्णतया निर्वात करना कठिन है, किंतु हम थोड़ी हवा बाहर निकालकर अंशतः वहाँ पर शून्य स्थान निर्माण कर सकते हैं। मैं ट्यूब को ये सिरिंज लगाकर हवा बाहर खींचना शुरू करूँगा। ध्वनि की तीव्रता में आने वाला बदलाव महसूस कर पाना आसान नहीं है। ध्वनि की तीव्रता नापने के लिए हम साइंस जर्नल ऐप के ध्वनि मापक यंत्र साउंड मीटर का उपयोग करेंगे। स्मरण रहे कि जब हम अंशतः शून्य स्थान का निर्माण करते हैं, तब हम ध्वनि के दिशा और तीव्रता में बदलाव देखते हैं। ये ढक्कन खुले होने पर आने वाली ध्वनि है। ये ढक्कन बंद करने पर और अंदर हवा आते हुए आने वाली ध्वनि है। ये ढक्कन बंद करने पर और अंदर अंशतः शून्य स्थान होने पर आने वाली ध्वनि है। तीनों समय ध्वनि की तीव्रता में बदलाव सुनाई देता है। यह प्रयोगशाला में इस्तेमाल किए जाने वाला शून्य स्थान पात्र है। यह भी इस पंप की सहायता से शून्य स्थान निर्माण कर सकता है। तो अब हम हमारा मोबाइल फ़ोन इसके अंदर रखेंगे और यह प्रयोग फिर से करेंगे।
इस साइंस जर्नल ऐप की सहायता से अनेक शून्य स्थान के पड़ावों पर ध्वनि की तीव्रता का नापन करेंगे। जैसा कि तुम देख सकते हो, जब अंदर शून्य स्थान होता है, तब थोड़ी ही ध्वनि सुनने को मिलती है। इस प्रयोग से हम कह सकते हैं कि ध्वनि को यात्रा करने के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है। सारांश, ध्वनि हवा से कैसे यात्रा करती है, इस पर हमने चर्चा की है। वह हवा, द्रव और स्थायु माध्यम से यात्रा कर सकती है। वह शून्य स्थान से यात्रा नहीं कर सकती। चुनौती, कल्पना करो कि तुमने और तुम्हारे मित्र ने अभी अभी चाँद पर कदम रखा है। तुम्हें तुम्हारे मित्र को अवतरण का सटीक समय पूछना है। क्या तुम अपने मित्र पर केवल चिल्लाकर यह पूछ सकते हो?